हम में से ना हर एक को सूरह माऊन याद होगी। कभी सूरह माऊन को आपने गौर से समझा है? आज सूरह माऊन को देखते हैं। सूरह माऊन के अंदर उस शख्स का जिक्र है जो दीन को जुठलाता है, दीन का इनकार करता है। जब आप पढ़ेंगे ना तो इस सूरत के अंदर दीन का इनकार करने वाले और दीन को जुठलाने वाले और दीन को न मानने वाले की पांच अलामतें बयान है और ये पांचों की पांचों अलामतें हम में से हर एक के अंदर मौजूद हैं। ख़ास तौर पे आज के दौर में इस्लामी मुआशरे में मौजूद है। हम ख़ुद को मुसलमान कहते हैं और कुरान कह रहा है ये दीन को जुठलाने वाले हैं, दीन को हकीकी तौर पे मानने वाले नहीं। सुनिएगा, अराइत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, क्या आपने नहीं देखा उस शख्स को जो दीन को जुठलाता है, दीन का इनकार करता है? अराइता का माना क्या है? मतलब है कि हर शख्स पर्सनली तौर पे देखे, जजमेंट करे, दीन के बारे में सोचे, दीन के बारे में फ़िक्र करे कि क्या वाकई वो दीन के ऊपर चल रहा है या दीन का इनकार कर रहा है। अब ये कौन है जो दीन को जुठलाने वाला है? ये कौन है जो दीन का इनकार करने वाला है? हमने कुरान पाक को सिर्फ तर्जमा पढ़ के समझा है, कुरान को कुरान की ज़ुबान में नहीं समझा, कुरान को कुरान के बयान करता मानी में नहीं समझा। पहली अलामत, आप एक एक अलामत सुनते जाएं और अपना मुआशरा देखते जाएं। मुआशरा छोड़े, अपना घर देख लें, अपनी गली देख लें, अपना टाउन, अपनी सोसाइटी, अपना ब्लाक देख लें। पहली अलामत फरमाया फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम, जो शख्स ताकतवर हो और वो कमज़ोर पे अपनी ताकत को आजमाए, कमज़ोर के दिफा के लिए अपनी ताकत इस्तेमाल नहीं करता बल्कि उसके ऊपर जुल्म करने के लिए इस्तेमाल करता है, फरमाया वो शख्स दीन का इनकार करने वाला है। तो कितने लोग हैं हमारे मुआशरे में जो अपनी ताकत को आजमाते हैं। अब तो ऐसी हालत बन गई है हमारी कि हम बहैसियत कौम, हमारा जो मिजाज है ना वो बदमाशी बन गया मिजाज हमारा। अब हमारे अंदर ये सोच पैदा हो गई है, अगर हमने किसी के साथ नरमी से बात कर ली ना तो क्या कहेगा, ये डर गया है। कुरान फरमा रहा है नरमी से बात करना ईमान की अलामत है और सख्ती से बात करना और अपनी ताकत को शो करना दीन से इनकारी की अलामत है। यहाँ पे यतीम का लफ्ज़ है, ये इस्तियारे के तौर पे है कुरान पाक के अंदर, यानी हकीकी माना में भी है यतीम, लेकिन यतीम के लफ्ज़ के अंदर अल्लाह ताला ने ये बयान कर दिया, हर कमज़ोर की अल्लाह ताला ने उसके साथ सहारा देना उसको बयान कर दिया। दूसरी अलामत क्या है? वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन, वो मस्कीनों, ज़रूरतमंदों और हाजतमंदों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता है। ये नहीं फरमाया खाना नहीं खिलाता है, फरमाया उनके हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करता है। ये माना है। कुरान का उसलूब देखें, ये हमारी किताब है, हम इसको मानने वाले हैं। और ये किताब कितना इंसान को आला सीरत और आला किरदार देती है, और हमारा हमारी सीरत और हमारा किरदार देख ले। फरमाया यतीमों, ज़रूरतमंदों, मोहताजों के हुकूक के लिए आवाज़ बुलंद नहीं करता।
और एक माना ये भी है कि ताम जो है ना, खाना खिलाना, इसका माना है कि हाजतमंदों, ज़रूरतमंदों की हर बुनियादी सहूलत को पूरा करना, हर बुनियादी ज़रूरत को पूरा करना, चाहे वो सेहत की हो, इलाज की हो, कोई भी ज़रूरत हो। तीसरी अलामत सुन। फरमाया, फ़वैलुल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। वो शख्स भी दीन का इनकारी है, नमाज़ पढ़ता है। यानी नमाज़ पढ़ता है तो दीन का इनकारी कैसे हो गया? अल्लाह ने फरमाया वो दीन का इनकारी है उस टाइम तक, जब तक वो नमाज़ की हकीकत से वाकिफ़ नहीं है। नमाज़ का जो मकसद है वो अपने मुआशरे के अंदर कायम ना कर ले। नमाज़ का मकसद क्या है? फरमाया, इन्न सलाता तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। ये नमाज़ का मकसद है कि हर बुराई से ख़ुद को दूर कर लेना, हर जुल्म से ख़ुद को दूर कर लेना, हर ज़ालिम की दोस्ती से ख़ुद को दूर कर लेना। कितनी अलामतें होंगी? तीन अलामतें होंगी। चौथी अलामत सुन, अल्लज़ीना हुम युराऊन, सिर्फ रियाकारी करता है, दिखलावा करता है, या ज़ुबान से रियाकारी करेगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं तुम्हारे लिए ये सहूलियात पैदा कर दूंगा, पर हकीकत से उसका कोई ताल्लुक नहीं होगा, जैसे आजकल हमारे मुआशरे में कर रहे हैं लोग। या फिर क्या नेकी करता है पर लोगों को बताता है, यार मैंने तेरे साथ ये किया था, तू मेरे साथ ये कर रहा है। भी आपने अगर उसके साथ किया तो उसकी ज़ात के लिए नहीं, अल्लाह ताला के लिए किया है। और जिसके साथ नेकी हो वो भी नेकी करने वाले के साथ अच्छा मामला रखे, ताकि उसको और हौसला हो नेकी करने का। ये भी हमारे मुआशरे के अंदर कसरत से मौजूद है। आखिरी अलामत, वयमनाऊन अल-माऊन। हमारे यहाँ तर्जुमों में क्या किया जाता है कि ज़रूरत की जो चीज़ें हैं ना रोज़मर्रा के इस्तेमाल की, वो नहीं दी जाती। ये माना है, पर हकीकत में इसका माना क्या है? वयमनाऊन अल-माऊन, कि हर वो शख्स जिसकी जो इस्तिताअत अल्लाह की मखलूक की मदद करने की, वो अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक अल्लाह की मखलूक की मदद नहीं करते हैं। अगर उनके पास आ भी जाए तो इनकार कर देते हैं। आप देख लें, ये पांच अलामतें हमारे मुआशरे में हैं और कुरान पाक ने इसको दीन का मुनकर कहा है, जिसके अंदर ये पांच हो या पांचों में से कोई हो। कमज़ोर पे अपनी ताकत को आजमाना, ज़रूरतमंद और मोहताजों के हुकूक के लिए आवाज़ को बुलंद न करना, और नमाज की जो हकीकत और मकसद है वो मुआशरे के अंदर उसकी सीरत और किरदार में नज़र न आना, और जो जो अपनी अपनी इस्तिताअत के मुताबिक अल्लाह की मखलूक की मदद कर सकता है वो मदद ना करना। इसमें कहीं कलिमे का बयान नहीं, इसमें कहीं रोज़े का बयान नहीं, कहीं हज का बयान नहीं। ये सूरह माऊन सारी की सारी किसके मुताल्लिक है? सोसाइटी के मुताल्लिक, मुआशरे के मुताल्लिक। फरमाया ये दीन के मुनकर हैं अमली तौर पे।